हेलो एवरीवन, दोस्तों आज के इस video में बताने वाले हैं रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण कंप्लीट नोट्स NCERT से ली गई दोस्तों, और आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और हाँ, इसमें कचरे पदार्थ यानी कि अनावश्यक चीज़ों को हटा भी दिया गया है, जिसे क्वेश्चन एग्जाम का कोई लेना देना है नहीं, मैं उसे पढ़ नहीं सकता, तो मैंने इसे शॉर्ट नोट में बनाया और एक भी चीज़ नहीं छूटा। कोई भी एग्जाम हो आप पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट मार्क्स आएगा अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन आए तो। अभी Ralway grup d में भी क्वेश्चन आ रहे और क्लास दसवां के बोर्ड के लिए बहुत बेस्ट है। चलिए दोस्तों हम स्टार्ट कर देते हैं।
दोस्तों सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल आ रहा है हमारे केमिस्ट्री की रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। दोस्तों रासायनिक का मतलब क्या होता है? अभिक्रिया और समीकरण। रासायनिक का मतलब कोई नया चीज़ बनना, अभिक्रिया मतलब कोई चीज़ मिलना, रिएक्शन करना, और समीकरण मतलब मिलके तैयार हो जाना। ठीक है, दो चीज़ मिलके तैयार हो जाना समीकरण कहते हैं। एक अपने लैंग्वेज में समझ लिए। चलिए आप इसको, ऐसे परिवर्तन जो नए गुण वाले पदार्थों का निर्माण होता है उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में हिस्सा लेते हैं उन्हें अभिकारक कहते हैं। तो दोस्तों आपने समझ गया कि रासायनिक अभिक्रिया अभिकारक, और ऐसे पदार्थ जिनका निर्माण रासायनिक अभिक्रिया में होता है उसे उत्पाद कहते हैं। यानी कि ए प्लस बी जो मिल के बनेगा उसे क्या बोलेंगे? सी बनेगा, और सी को उत्पाद बोलेंगे, ए प्लस बी को अभिकारक बोलेंगे और रिएक्शन कराएंगे। ठीक है, तो आपको जाहिर सी बात है कि समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम आगे, आप लोग समझ गए होंगे। अब आता है दोस्तों दूसरा टॉपिक है संतुलित रासायनिक समीकरण करना। जैसे देखिए F E H two F E O H two, तो देखिए दोस्तों लोहा एक है, हाइड्रोजन दो है, जबकि यहाँ हाइड्रोजन दो है मैच कर रहा है, लेकिन लोहा यहाँ दो है राइट साइड में, मतलब कि आप देखेंगे तो यहाँ पे लोहा दो है जबकि लोहा यहाँ एक है। तो इसको बैलेंस कैसे करेंगे, यानी यहाँ भी लोहा को एफ ई को दो करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ देख लेते हैं हम लोग नीचे की ओर। देखिए दोस्तों यहाँ जो है आपको जैसे अब एक लो थ्री एफ ई थ्री लोहा थ्री है और यहाँ लोहा वन था तो मैंने तीन से गुना कर दिया तो लोहा तीन बन गया, और हाइड्रोजन दो है, हाइड्रोजन दो है और हमारा जल जो है हाइड्रोजन दो है और यहाँ हाइड्रोजन दो बन रहा है, हाइड्रोजन भी दो सेम ठीक है, लेकिन ऑक्सीजन की बात आ जाती है ना, और ओ फोर है, इसीलिए ऑक्सीजन की वजह से चार से गुना पूरे जल में किया गया है एच टू में, इसीलिए अब देखिए इसका रिएक्शन तीन एफ ई चार दूना आठ हाइड्रोजन, यहाँ भी चार दूना आठ हाइड्रोजन, ओ चार यानी ऑक्सीजन चार, चार ऑक्सीजन भी, ठीक है। तो अब ये बैलेंस हो गया, आप समझ में समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट टॉपिक हम लोग बढ़ते हैं और बढ़ते हैं। दोस्तों जैसे ठोस को एस बोलते हैं, द्रव को एल, एल की तरह इंडिकेट करते हैं और गैस को जी से। और जलीय विलयन जब भी रहेगा ना विलयन तो इक्कीस बोलते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार के बारे में पढ़ते हैं और प्रकार ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों सबसे पहली प्रकार जो हमारे रासायनिक अभिक्रिया के दोस्तों क्या है, संयोजन अभिक्रिया। क्या है? संयोजन अभिक्रिया। अब इस अभिक्रिया में क्या होगा दोस्तों, चलिए हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। इस, इस अभिक्रिया में क्या होगा दोस्तों, इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं, यानी कि दो या तीन मिलकर एक ही उत्पाद बनाएंगे, उसे संयोजन अभिक्रिया कहेंगे। जैसे कोयले का दहन, कोयले के दहन में क्या होता है, कार्बन होता है कोयला, और ऑक्सीजन में आग लगाते हैं तो दोनों मिलकर क्या बनाता है, सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है ना, कोयले को जलाते हैं। तो ये जल का निर्माण है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को करेंगे तो जल का निर्माण होता है, यानी कि संयोजन अभिक्रिया हुआ, यानी कि दो प्रोडक्ट जुड़ा और एक ही प्रोडक्ट का निर्माण किया, इसे संयोजन बोलेंगे। हाँ, आपको कभी भी दे दे A plus B reaction C plus A, तो ये रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि एक ही प्रकार के बनाना चाहिए, तो आपको यहाँ पर एक ही प्रकार का एलिमेंट बनना चाहिए, ठीक है। एलिमेंट नहीं दोस्तों, सॉरी, उसे हम बोल सकते हैं कंपाउंड वन, कंपाउंड बोलेंगे। चलिए दोस्तों हम लोग चले आते हैं, हमने संयोजन अभिक्रिया पढ़ लिया। अब संयोजन अभिक्रिया में आता है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो दोस्तों संयोजन अभी, हाँ, एक आपको और इम्पोर्टेंट चीज़ ध्यान में रखना है दोस्तों कि ये रिएक्शन वाली आपको आ जाएगी एग्जाम में। जैसे कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा हुआ चूना और जल के साथ रिएक्शन कराएंगे दोस्तों तो बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। बिना बुझा हुआ चूना को जल के साथ रिएक्शन कराएंगे तो बुझा हुआ चूना बन जाएगा, बुझा हुआ चूना बनेगा। ये क्या है, संयोजन अभिक्रिया की। यहाँ था कैल्शियम ऑक्साइड एक प्रोडक्ट हो गया और एच टू ओ एक प्रोडक्ट हो गया, जल और कैल्शियम ऑक्साइड दो को मिलाए तो एक बना बुझा हुआ चूना, दोनों मिला करके, तो ये संयोजन हुआ। दो नहीं बनना चाहिए, एक ही बनना चाहिए, दो मिला करके आपको याद रखनी चाहिए, ठीक है। तो संयोजन मतलब जुड़ना, अब याद हो गया। चलिए दोस्तों ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, इसी के अंतर्गत ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया भी आता है, मतलब कि संयोजन अभिक्रिया के साथ साथ ऊष्मा भी निकलेगा तो उस ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया बोलेंगे, ना कि संयोजन अभिक्रिया बोलेंगे। जैसे C H four O two और ये दोनों को मिलाकर सी ओ टू बना और एच टू ओ भी बना। यहाँ देखिए दो दो तीन तीन प्रोडक्ट भी क्रिएट हो रहा है, तो उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों बोलेंगे, क्योंकि इसमें ऊष्मा भी निकल रहा है, तो इसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहेंगे, ठीक है। ऊष्माक्षेपी मतलब ऊष्मा निकलता है, ठीक है। और एक आता है ऊष्मा शोषी, ऊष्मा शोषी मतलब ऊष्मा का शोषण होगा वहाँ पे, ठीक है, ऊष्मा निकलेगा नहीं तो उसमें ऊष्मा शोषी बोलेंगे, ठीक है। तो प्राकृतिक गैस का दहन, जहाँ आग लगने वाली बात हो जाए तो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया हो जाएगी। शोषण एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। दोस्तों हम लोग शोषण लेते हैं, ओ टू लेते हैं और सी ओ टू छोड़ते हैं। सी ओ टू छोड़ने के साथ हवा भी एक गैस के रूप में भी निकलता है, तो उष्मा निकलता है, तो उसे भी ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया बोल देंगे। किस प्रक्रिया को, शोषण अभिक्रिया को। ये आपको एग्जाम में बार बार देखने को मिलता है दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको कंप्लीटली याद रखना है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन और ये, मतलब ये जो तीनों रिएक्शन है इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब वियोजन अभिक्रिया क्या हुआ दोस्तों, जब कोई एक प्रोडक्ट दो प्रोडक्ट में टूट जाए, जब एक रहे और उसको हम तोड़ देंगे बीच में जा कर के, तो वो दो भागों में बढ़ जाएगा, इसलिए वियोजन अभिक्रिया कहेंगे, ठीक है। ए प्लस ए को बी प्लस सी में तोड़ा जा सकता है, ठीक है। तो आप समझ ही गए होंगे।
चलिए उष्मा वियोजन, उष्मा द्वारा किया गया वियोजन उष्मा वियोजन कहलाएगा, ठीक है। अब जैसे वियोजन अभिक्रिया F E S O four है और इसमें हीट डालेंगे, गर्म करेंगे। अच्छा जल को ही अगर हम एच टू ओ को गर्म करेंगे तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूट जाता है जल, यानी जल को गर्म करते हैं तो कुछ वापस में बदल जाता है और कुछ अलग अलग पार्ट में तो जल टूट जाता है। इसी प्रकार से फेरस सल्फेट को अगर गर्म करते हैं, उष्मा देते हैं तो ferric oxide plus S O two plus S O three भूरा भूरा लाल रंग हो जाता है। हरा रंग से भूरा लाल रंग, रंग में भी परिवर्तन हुआ दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं। तो वियोजन मतलब टूटना होता है। F E S O four एक है और एक जो है टूट के दो या दो से अधिक पर अधिक यौगिक का निर्माण कर देता है। तो समझ में आ गया वियोजन अभिक्रिया। तो आपको ये वाली दे देगा F E S O four है और इसको रिएक्शन कराते हैं तो दो तीन पार्ट में बढ़ जाती है, तो दो तीन पार्ट में बटेगी तो वियोजन मतलब टूटना होता है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। इसी प्रकार से कैल्शियम कार्बोनेट को चूना, कैल्शियम कार्बोनेट को चूना पत्थर भी कहते हैं। इस, अगर इसको गर्म करेंगे तो बिना भुजा हुआ चूना प्लस कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा, ये वियोजन अभिक्रिया हो गया। तो दोस्तों आपने ये दो चीज़ समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट बढ़ते हैं, विद्युत वियोजन अभिक्रिया। अब विद्युत वैद्युत वियोजन मतलब आप जानते हैं कि मैं नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज तो होगा ही होगा भाई, नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज होगा तभी तो विद्युत होगा। तो देखिए एच टू ओ को विद्युत धारा जब प्रवाहित करेंगे ना जल पे, तो जल में करंट होता, आप भी जानते हैं ना कि जल में करंट होता है। तो दोस्तों ये हमारा जल हो गया, एच प्लस और ओ माइनस देगा, ठीक है। तो ये प्लस माइनस मिल के विद्युत, विद्युत का गुण दर्शाता है, इसीलिए H two O plus plus O two बनेगा, ठीक है। तो ये विद्युत, विद्युत वियोजन अभिक्रिया, यानी कि वियोजन मतलब टूटना, यानी कि जल जो है ना विद्युत के द्वारा टूट रहा है तो विद्युत वियोजन बोलेंगे, ठीक है। तो आपको भी ये टॉपिक कंप्लीट हो गया होगा। प्रकाशीय वियोजन, अब प्रकाश की वजह से जो अभिक्रिया टूटेगा नहीं, वियोजन मतलब जब भी होती है ना तो एक प्रोडक्ट अनेक प्रकार के प्रोडक्ट में टूटा। प्रकाश वियोजन क्यों कहलाता है? क्योंकि प्रकाश की उपस्थिति के कारण। जैसे ए जी सी एल को सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में रिएक्शन कराएंगे तो ए जी प्लस सी एल अलग अलग वियोजन हो जाएगा, यानी टूट जाएगा। तो प्रकाश वियोजन मतलब जिसके प्रेजेंस में होगा वो वियोजन अभिक्रिया हो जाएगा, यानी प्रकाश के तो प्रकाश, विद्युत में विद्युत धारा में तो विद्युत वियोजन, सिंपल बात है। तो आप समझ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों, दोस्तों क्लोरीन वाली जब भी बात आती है ना, A G C L, A G B R, A G F, मतलब कुछ भी आ जाए सी एल करके ज़्यादातर, तो सूर्य के प्रकाश वाला ऑप्शन आपको मारना है। ये भी क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव को देखने को मिलता है हर जगह, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में और बोर्ड में भी। चलिए दोस्तों, तो दोस्तों मैंने ये टॉपिक कंप्लीट किया है कि सूर्य के प्रकाश वाले इस रासायनिक अभिक्रिया को तो आप लोग समझ गए होंगे। ऊष्माशोषी, ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या होता है दोस्तों? जिन अभिक्रिया में अभिकारकों को तोड़ने के लिए उस, नहीं दोस्तों मैं एक चीज़ बता देता हूँ, आपको प्रकाश वियोजन अभिक्रिया जो है ना, प्रकाश वियोजन अभिक्रिया जब भी बोलते हैं ए जी सी एल यानी कि सिल्वर को सिल्वर क्लोराइड का उपयोग जो है ना श्याम श्वेत फोटोग्राफी में होता है। फोटोग्राफी जब भी आता है तो सिल्वर क्लोराइड का उपयोग किया जाता है, ये आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अभिक्रिया उष्मा शोषी अभिक्रिया। उष्मा शोषी मतलब उष्मा का शोषण करेगा, शोषी मतलब शोषण। जिन अभिक्रिया में अभिकारणों दोनों के लिए उष्मा प्रकाश विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है। देखिए दोस्तों विस्थापन अभिक्रिया उष्मा शोषी समझ गए होंगे, जिसमें उष्मा लगता हो, उष्मा निकलता नहीं हो, उष्मा लगता हो यानी उष्मा का शोषण होता है, उष्मा क्षेपी उष्मा शोषी अभिक्रिया हो गया। दोस्तों विस्थापन अभिक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है, भी भी ऐसे मान लीजिए। विस्थापन अभिक्रिया बोर्ड हो चाहे कंपटीशन के एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन आने आने हैं दोस्तों, ठीक है। विस्थापन अभिक्रिया क्या हो गया दोस्तों, विस्थापन, विस्थापन मतलब कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जगह का अदला बदली, स्थान का अदला बदली विस्थापन कहलाएगा, बस स्थान का अदला बदली होता है। देखिए दोस्तों इसका परिभाषा भी एक बार देख लेते हैं। इन अभिक्रिया में अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व के उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है। यानी कि दोस्तों आप जानते हैं सबसे पहले क्या होता है, यानी कि लेफ्ट टू राइट जाने पर ना धात्विक गुण घटता है। तो देखिए दोस्तों एफ ही लोहा है और कॉपर है, तो लोहा का परमाणु संख्या कितना होता है 26 और कॉपर का 27 28 के पास होता है 29। तो, तो लोहा ज़्यादा रिएक्टिविटी होगा कि नहीं होगा? सही बात है, रिएक्टिविटी होगा तो कॉपर को हटा देगा और सल्फर के साथ ये रिएक्शन, मतलब कि जब भी रिएक्शन करेगा ना दोस्तों अदला बदली, तो पहले वाले स्थान पे जैसे सी यू एस ओ फोर है, सी यू एस ओ फोर में पहला स्थान कौन है, सी यू का, सी यू को हटा देगा और एफ ई उसके जगह पर सेटलमेंट हो जाएगा। तो अब देखिए ये सी यू जो है ना, सी यू को हटा देगा और F E F E S O four के साथ रिएक्शन करेगा, तो यहाँ देखिए F E S O four बन गया और सी यू को हटा दिया गया। तो विस्थापन अभिक्रिया हो गया, यानी कि स्थान को अदला बदली कौन, धातु करेगा, धातु, ठीक है। और धातु में कौन करेगा, जिसका एल, जिसका परमाणु संख्या पहले नंबर पे आता है, यानी कि जो भी अकेला होगा वो दूसरे के स्थान पर कर लेगा, आप जान गए होंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की ओर हम लोग बढ़ लेते हैं। दोस्तों विस्थापन अभिक्रिया के बारे में कुछ एक दो शब्द और पढ़ लेते हैं। लोहे की कील पर भूरे रंग की कॉपर की परत जम गई, सी एस ओ फोर के नीले विलयन का रंग हरा एफ ई एस ओ फोर के कारण हो गया है। दोस्तों Z N C U S O four, Z N S O four, दोस्तों जिंक जो है कॉपर को हटा देगा तो जेड एन एस ओ फोर और कॉपर का निर्माण करेगा, ठीक है। मतलब क्या देखिए जेड एन सी यू को हटा देगा, क्या करेगा जेड एन सी यू. अब कई कई लोग बोलते होंगे सर जेड एन तो लास्ट नंबर में आता है परमाणु संख्या सबसे, तो ये पहले क्यों है? अब दोस्तों Z N fully fill electron है, अगर आपको पीरियोडिक टेबल का नॉलेज है फुल फिल इलेक्ट्रॉन तो ज़्यादा रिएक्टिविटी होता है।
तो आप देखिए सी यू एस ओ फोर के जगह पे पहला कौन है, सी यू, तो सी यू को हटा देगा। क्या हटा देगा, सी यू को हटा देगा और जिंक जो है एस ओ फोर के साथ चला जाएगा, Z N S O four हो गया, यानी विस्थापन हो गया एक स्थान से दूसरे स्थान पे, वो भी पहले वाले नंबर पे एस ओ फोर वैसा ही रहेगा, उस पहले एलिमेंट को हटा देगा। तो ये आपको विस्थापन अभिक्रिया समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों द्विविस्थापन अभिक्रिया का दो जगह स्थान अदला बदली करेगा तो द्विविस्थापन कहेंगे, सिंपल बात है। तो द्विविस्थापन अभिक्रिया आपको दे देगा और बोलेगा कि निम्नलिखित में कौन सी अभिक्रिया है, ये N A two, N A two S O four, B A C L two, B S O four, N two N A C L दे देगा कि निम्नलिखित में यह कौन सी अभिक्रिया है, विस्थापन, द्विविस्थापन, कौन सी अभिक्रिया है। तो दोस्तों द्विविस्थापन की दो जगह स्थान अदला बदली करनी चाहिए, वो भी पहला पहला एलिमेंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो N A two S O two, B A C L two, तो दोस्तों तीर के लेफ्ट सी साइड में हम अदला बदली करवाएंगे तो बी ए के जगह पर एन ए टू चला जाएगा, तो N A two C L two, N A two N E की N A two C L two, तो टू एन ए सी एल हो गया। अब आता है एस ओ टू के साथ बी आ जाएगा, तो B A S O four हो गया ना, B A S O four हो गया, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया है कि द्विविस्थापन मतलब दो जगह स्थान अदला बदली होनी चाहिए, तो द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाएगा। समझ में आ गया। और यहाँ दोनों साइड तीर के, तीर के लेफ्ट साइड भी दो दो पर कंपाउंड और राइट साइड भी दो कंपाउंड होनी चाहिए, इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों बेरियम सल्फेट यानी बी एस ओ फोर के सफ़ेद अविलय अवक्षेप का निर्माण होता है, इसीलिए इस अभिक्रिया को अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। दोस्तों अवक्षेपण अभिक्रिया पढ़ने को आपको कोई ज़रूरत नहीं, बस विस्थापन याद रखिएगा और विस्थापन और संयोजन और वियोजन, ठीक है। चलिए दोस्तों उपचयन एवं अपचयन अभिक्रिया के बारे में नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, उपचयन एवं अपचयन। जब किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि हो ना दोस्तों तो उपचयन बोलेंगे, यानी ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीजन की वृद्धि होना। जब पदार्थ में हाइड्रोजन का ह्रास होता है, मतलब ऑक्सीजन की वृद्धि होगी तो भी, तो भी उपचयन, अगर उसके उल्टा भी होता है, ऑक्सीजन की वृद्धि नहीं भी होती, हाइड्रोजन की कमी होती तो भी वह उपचयन अभिक्रिया होगा। ये बात आपको याद रखना है, मतलब कि ये दो पॉइंट आपको याद रखना है। उपचयन मतलब ऑक्सीडेशन अभिक्रिया क्या होती है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन, जब पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि हो ऑक्सीडेशन, या तो हाइड्रोजन की कमी होना चाहिए। सी ओ ओ टू क्या बन गया दोस्तों, सी ओ टू यानी कि ऑक्सीजन इंक्रीज हुआ तो ये क्या हो गया, अपचयन अभिक्रिया। सी ओ टू सी यू ओ बन गया टू सी ओ, ये भी क्या हुआ, जुड़ रहा है ऑक्सीजन के साथ, तो क्या हुआ, ऑक्सीजन की वृद्धि हो रहा है। अब आता है दोस्तों थर्ड नंबर में सी ओ एच टू ओ, तो C O H two O, H two O के साथ ऑक्सीजन भी जुड़ रहा और हाइड्रोजन कम हो रहा है, क्योंकि हाइड्रोजन अकेले पावरफुल था, अब किसी के साथ तो उसका पावर कम हो जाएगा ना, क्योंकि चूँकि ऊष्मा देने पर हाइड्रोजन, तो दोस्तों यहाँ पे आप समझ गए हो कि हाइड्रोजन जुड़ता है, हाइड्रोजन मतलब सिंगल रहेगा और किसी के साथ जुड़ जाएगा तो हमारा उपचयन अभिक्रिया हो जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट की ओर हम लोग आगे बढ़ लेते हैं। उपचयन अभिक्रिया जब पदार्थ में ऑक्सीजन का कमी हो, ठीक है, जैसे C U O H two O, तो सी यू एच टू ओ बन गया, यानी ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन रिप्लेसमेंट हो रहा है ना, तो ये अपचयन अभिक्रिया हो गया दोस्तों। अब नेक्स्ट टॉपिक सबसे अच्छा है दोस्तों हमारा क्या है, संक्षारण। जब कोई धातु ऑक्सीजन अर्धता अम्ल आदि के संपर्क में आती हैं जिससे धातु की ऊपरी परत कमजोर संक्षारित हो जाता है, यानी कि दोस्त संक्षारण का मतलब जैसे जंग लगता है ना, उसे संक्षारण बोल सकते हैं। ऑक्सीजन की और अम्ल में, अम्ल के कारण अम्ल के संपर्क में भी आ सकती है, ठीक है। अम्ल मतलब एसिड होता है। जैसे लोहे की वस्तुओं पर जंग लगना, चांदी के ऊपर काली परत, तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना संक्षारण के उदाहरण है। दोस्तों यशद लेपन क्या होता है? विद्युत लेपन पेंट करके संरक्षण धातुओं को बचाया जा सकता है। यशद लेपन मतलब क्या कि संक्षारण को रोकने का उपाय है। दोस्तों सेकेंड टॉपिक हमारा क्या है, विकृत गंधिता है। वसा युक्त और तैलीय खाद्य सामग्री वायु के संपर्क में आने पर उपचयित हो जाते हैं, उस जिससे उनके स्वाद और गंध में परिवर्तन हो जाता है, जिसे विकृत गंधिता कहते हैं। <coughs> दोस्तों वसा या तैलीय युक्त <coughs> वायु के संपर्क में आ जाता है ना, तो वो गंध करने लगता है, यानी कि जैसे खाना बोलते हैं हम लोग, अगर ज़्यादा लेट तक दे देंगे ऑक्सीजन हवा लग जाती है तो ख़राब हो जाती है, लेकिन वो चीज़ फ्रिज में रहती तो ख़राब नहीं हो जाती, फ्रिज में हवा नहीं घुसता क्योंकि उसमें एक अलग गैस निकलती है, उसमें हवा नहीं होती है, उसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन शायद होती है, इसीलिए वो ख़राब नहीं होती। क्योंकि ऑक्सीजन हमारे जो खुले वायु में छोड़ेंगे तो वायु में ऑक्सीजन होता है और ऑक्सीजन हमें हमेशा हानि ही पहुंचाता है। तो, तो आपको समझ में आ गया विकृत गंधिता। विकृत गंधिता रोकने का क्या उपाय हो सकता है? प्रति ऑक्सीकारक का उपयोग कर सकते हैं, ये नहीं हो पाएगा। वायुरोधी बर्तन खाद्य सामग्री जिस बर्तन में वायु न घुस सके, अंदर प्रवेश न कर सके, वायु के स्थान पर नाइट्रोजन गैस द्वारा। अब वायु के स्थान पर नाइट्रोजन गैस कैसे, देखिए दोस्तों मैं एक चीज़ बताता हूँ, बल्ब में भी नाइट्रोजन अक्रिय गैस भरा जाता है। एक कुरकुरे का एग्जांपल लेते हैं, कुरकुरे के पैकेट में नाइट्रोजन गैस इसीलिए भरा जाता है, अगर ऑक्सीजन गैस उसमें भर देंगे तो कुरकुरे जल्द ही ख़राब हो जाएगा, एक से दो दिन में ही, तो इसीलिए नाइट्रोजन गैस भरा जाता है ताकि कुरकुरे ख़राब ना हो। समझ में आ गया होगा दोस्तों। या सिल शीतलन के द्वारा, शीतलन मतलब ठंडक के द्वारा भी बचाया जा सकता है, ठंडक में, ठीक है, तो ठंडक को फ्रिज ले सकते हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया, पूरी चैप्टर मैंने कंप्लीट कर दिया है दोस्तों। तो दोस्तों आपको एक बार क्वेश्चन पढ़ के बता देता हूँ क्वेश्चन क्या क्या है। जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट में पंद्रह मिनट के लिए डुबोया जाता है तो लोहे की कील और कॉपर सल्फेट के विलयन रंग में क्या परिवर्तन होता है आप बताएंगे। निम्न परिवर्तन को पहचानिए, बर्फ का पिघलना, दूध का दही में बदलना। दोस्तों बर्फ का पिघलना कौन सा परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन।
दूध का दही में बदलना रासायनिक परिवर्तन। श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, ये बताना है आपको। दोस्तों श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? इसीलिए कि कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और कुछ गैस भी हमारे अंदर से निकलती है, तो उसे अगर गैस जब निकलती है तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो जाएगी। वायु वायु के संपर्क में आने पर कॉपर के बर्तन चमक क्यों चमक क्यों चली जाते हैं? क्योंकि वायु है, कॉपर जो है ना ऑक्सीजन से रिएक्शन कर लेता है। जब कोई भी रिएक्शन करता है, जैसे लोहा पे अगर हवा लग जाती है, मतलब जंग लग जाती है, तो उसका चमक खो देती है। उस प्रकार धातु गुण ऑक्सीजन की उपस्थिति में चमक खोने लगती है, कोई भी धातु हो, ठीक है। खाली ओनली सिल्वर और उसको सिल्वर सिल्वर भी ले सकते हैं, लेकिन उसमें कम लगता है। द्विविस्थापन अभिक्रिया, ये सभी मतलब संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, ये सभी आपको चार इंपॉर्टेंट रिएक्शन है दोस्तों, मैं बता दे रहा हूँ। तो दोस्तों इन सबको आप कंप्लीट कर लीजिएगा। दोस्तों चलिए दोस्तों मैं एक रिवीजन के तौर पर एक बार और कंप्लीट कर लेता हूँ, बस तीन मिनट आप मेरे को टाइम दीजिएगा, बस कंप्लीट हो जाएगी। दोस्तों संयोजन अभिक्रिया जिसमें दो अभिक्रिया जुड़कर एक ही निर्माण करेगा, दो नहीं एक ही ओनली, जैसे सी ऑक्सीजन है तो सी ओ टू एक ही है, दो नहीं है, ठीक है। तो संयोजन अभिक्रिया खत्म हो गया है। उष्माक्षेपी अभिक्रिया मतलब जिसमें उष्मा निकलता हो, ठीक है, जैसे मीथेन हो गया, ऑक्सीजन को रिएक्शन कराएंगे तो एच टू ओ प्लस उष्मा भी निकलता है, तो उष्मा उष्माक्षेपी अभिक्रिया। वियोजन अभिक्रिया, जब कोई वियोजन अभिक्रिया, वियोजन मतलब टूटना, जब कोई एक ही पदार्थ, दो पदार्थ में एक पदार्थ दो या दो से अधिक भागों में टूट जाएगा उसे वियोजन अभिक्रिया कहेंगे। जैसे फेरस सल्फेट को जब हम उस गर्म करेंगे तो ferrous sulphate S O two S O three में बदल जाता है, तो ये वियोजन मतलब टूट रहा है। विद्युत वियोजन, जैसे एच टू ओ को विद्युत धारा पर प्रवाहित कराएंगे तो एच प्लस होगा और माइनस देगा, यानी कि विद्युत धारा का, विद्युत धारा के एग्जाम्पल हो गए, यानी विद्युत एच प्लस देता है ना, ओ नेगेटिव देता है, ठीक है। तो इसके वजह से विद्युत वियोजन अभिक्रिया हो गया। प्रकाशीय वियोजन मतलब प्रकाश की उपस्थिति में, ठीक है। विस्थापन अभिक्रिया मतलब स्थान अदला बदली कर ले, वो भी जैसे सी यू एस ओ पर दो कंपाउंड है ना, तो पहली वाली पहली वाली एलिमेंट कॉपर हट जाएगी और एफ वहाँ पे चली जाएगी, तो एफ ई एस ओ फोर और कॉपर को एक साइड कर दिया गया, ठीक है। विस्थापन है, द्विविस्थापन मतलब दो जगह स्थान अदला बदली हो, जैसे N A S O four N A S O four के जगह पर हट जाएगा और बी फर्स्ट वाली एलिमेंट बी ए चला जाएगा, B A S O two है, देखिए बी एस ओ फोर यहाँ पे है, और C L B A C L है तो सी एल से पहले बी ए, तो बी ए हट जाएगा और एन ए टू आ जाएगा, एन ए सी एल। तो आप समय बी द्विविस्थापन अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया मतलब ऑक्सीजन की वृद्धि तथा हाइड्रोजन की कमी हो गई, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। इस प्रकार से संक्षारण मतलब कोई भी बादल, कोई भी मतलब हवा या अम्ल अम्ल की वजह से जो हमारा संक्षारण होने लगती है, कमज़ोर पड़ जाती है, तो उससे संक्षारण कहते हैं। संक्षारण रोकने का यह लेपन, विद्युत लेपन या पेंट करके संरक्षण किया जा सकता है। विकृत गंधिता दोस्तों, विकृत गंधिता बचाने का क्या उपाय हो सकता है? नाइट्रोजन गैस का प्रयोग कर सकते हैं और एसी फ्रिज का फ्रिज का हम प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से हमारा कंप्लीट NCERT रिवीजन हो गया दोस्तों। और इस पर NCERT एग्जाम्पलर का मैंने क्वेश्चन दे दिया है 18 का, उसका सोल्यूशन भी दिया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे और हमारे चैनल पर जाके जुड़ जाइए, आपको बेहतर तरीके से शॉर्ट नोट प्रोवाइड किए जाएंगे। और मैं कल के वीडियो में लाने वाले हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जो दोस्तों बिल्कुल।